राम। मेरे तुला राशि के प्यारे जातक जातिका, सितंबर में हो रहा है आपके जीवन में कुछ बड़ा बदलाव। दूर होने वाली हैं आपकी प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड बहुत सारी परेशानियां। कार्य बनने वाला है, नई नौकरी मिलने वाली है। मैं हूं आपके साथ आपका अपना आचार्य राज मिश्रा और आपका अपना पसंदीदा प्रोग्राम मानस ज्योतिष ज्ञान एक बार फिर से आपके सामने लेकर के उपस्थित हूं। सो इस अंक में हम बात करेंगे सितंबर 2023 कैसा रहेगा आपके लिए। मेरी सबसे पसंदीदा राशियों में से एक अगर कहा जाए तो मेरे लिए तुला राशि, क्योंकि जब मैं देखता हूं तुला राशि को, लाखों लाखों लोग इस राशि को देखते हैं मेरे द्वारा प्रेडिक्ट की हुई, तो मैं अधिक रिसर्च करके आपके लिए आता हूं ताकि आपको अधिक से अधिक लाभ मैं पहुंचा पाऊं। आपका काम है जय श्री राम लिखें, लाइक करें, शेयर करें, यह आपका काम है करना। मेरा काम है आपको अच्छी जानकारी पहुंचाना। सो मैं अच्छी जानकारी इसी प्रकार आप तक पहुंचाता रहूंगा। सितंबर में क्यों मैंने कहा कि आपकी नौकरी में होने वाला है, आपकी प्रोफेशनल लाइफ में होने वाला है कुछ बड़ा परिवर्तन। आखिर कौन सा वो दिन होगा जिस दिन होने वाला है ये धमाका, ये परिवर्तन प्रोफेशनल लाइफ में मिलने वाली है, कुछ नई चीजें आने वाला है, कुछ नया हाथ में। वो दिन आखिर होगा कौन सा? सो मैं कहना चाहता हूं कि वो दिन होगा 10 सितंबर 2023 सुबह दस बजकर के पच्चीस मिनट से लेकर के 10 सितंबर 2023 सुबह दस बजकर पच्चीस मिनट से लेकर के 12 सितंबर 2023 ग्यारह बजकर के एक मिनट रात्रि तक का समय, ये वो समय होगा जब दसम का और लग्न का संबंध बन जाएगा। ये वो समय होगा आपकी राशि के लिए जिस दिन चंद्रमा और शुक्र दोनों ही ग्रह आकर के टेंथ हाउस में एक साथ गोचर करेंगे। और यही वो दिन आपके लिए होगा जिस दिन आप जो चाहते हैं वो परिवर्तन आपके साथ होगा, क्योंकि ऑलरेडी भाग्येश बुध सूर्य के साथ जाकर के गोचर कर रहे हैं। भाग्य सोचिए कितना जबरदस्त राजयोग इस महीने बन रहा है आपके लिए, आप सोच नहीं सकते हैं। जो मैं बता रहा हूं ये बड़ा विचित्र योग बन रहा है। इधर पंचम भाव के स्वामी शनि पंचम भाव में बैठे हैं, नवम भाव के स्वामी शनि बुध एकादश भाव में बैठकर दोनों एक दूसरे को देख रहे हैं, दोनों की दृष्टि संबंध है। ये ऋषि पाराशर कृत महाराजा योग को तैयार कर रहे हैं। दूसरा, टेंथ हाउस के अंतर्गत चंद्रमा और शुक्र लग्नेश, चंद्रमा और शुक्र लग्नेश और दशमेश एक साथ जाकर के गोचर कर रहे हैं। ये दूसरा राजयोग केंद्र का तैयार हो रहा है। सो ये महीना कुछ नया प्राप्त करने के लिए है और वो डेट मैंने आपको दे दी है। वो डेट है 10 सितंबर 2023 से लेकर के 12 सितंबर 2023 तक। 10 सितंबर 10:25 इन द मॉर्निंग से स्टार्ट होगा और 12 सितंबर को ग्यारह बजकर के एक मिनट तक रात्रि तक ये समय रहेगा। ये समय आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना है, कोई भी इंपॉर्टेंट काम करना है, इस दिन को प्लीज नजरअंदाज नहीं कीजिएगा, इसी दिन को कीजिएगा, आपके जीवन में परिवर्तन दिखेगा ही दिखेगा। अब हम बात करते हैं अदर चीजों को लेकर के इस महीने, क्योंकि स्वास्थ्य को लेकर के परिस्थितियां अच्छी रहने वाली हैं। आर्थिक परिस्थिति थोड़ी ढीली इस महीने दिख रही है भाई, क्योंकि धनेश मंगल ट्वेल्थ हाउस में जाकर के बैठे हुए हैं। सो प्रॉपर्टी से रिलेटेड बवाल चले, पेरेंटल प्रॉपर्टी से रिलेटेड स्पेशली बवाल चले, घर में थोड़ी अशांति रहे जिसको लेकर के मन बहुत ज़्यादा परेशान रहे। और धन इन्वेस्ट नहीं कीजिए इस महीने, बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है, because investment जो धन इन्वेस्ट किया जाए वहां से हमको खराब रिजल्ट प्राप्त हो, इस प्रकार की परिस्थिति दिख रही है। सो प्लीज धन इत्यादि बड़ी सावधानी के साथ इन्वेस्ट करने की आवश्यकता है। इस महीने कौन-कौन से वो दिन हैं जो आपके लिए बहुत अच्छे होंगे और कौन से वो दिन हैं जो आपके लिए बहुत खराब होंगे। स्पेशली अगर बात किया जाए स्टार्टिंग का जो फर्स्ट सितंबर है वो आपके लिए बेहतर नहीं दिख रहा है, बट सेकंड सितंबर मैरिज से रिलेटेड कार्य के लिए बहुत अच्छा रहेगा। कोई भी कार्य, लड़का देखने जाना है, लड़की देखने जाना है, साथ में अगर हम बात करते हैं कि रिलेशन खराब चल रहा है उसको लेकर के ठीक करना है, फर्स्ट सितंबर से लेकर के थर्ड सितंबर, फर्स्ट सितंबर ठीक नहीं होगा, सेकंड और थर्ड इसके लिए बहुत अच्छा होगा। फिफ्थ सितंबर को तीन बजकर के एक मिनट से लेकर के सेवन सितंबर ग्यारह बजकर के तेरह मिनट रात्रि तक ये समय आपके लिए खराब होगा। अष्टम भाव में चंद्रमा का गोचर रहने से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगी, मानसिक अशांति होगी, बहुत सारी दिक्कतें होंगी। खैर बहुत सारे विस्तार में आप जानते हैं, लाइव में बात करना थोड़ा मुश्किल होता है, इसीलिए आपको नंबर दे रखा है, प्लीज़ आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं और अपने बारे में सब कुछ जान सकते हैं, सारी रेमेडी इत्यादि प्राप्त कर सकते हैं। आपका जुड़ने के लिए बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।